पहले हमारा देश था पूरी दुनिया में माना जाता था कि एकोनॉमिक ग्रोथ में चाइना और हिंदुस्तान एक साथ आगे तेजी से बढ़ रहे हैं कि अज पूरी दुनिया में कहा जा रहा है कि हिंदुस्तान हिंदुस्तान में हिंसा हो رہी है महिलाओं को मतलब वहां पे सडकों मैं न 마스크 नि ही चलने दिया जा रहा है और बेरोज़गारी 45 साल से जए मगर नरेंद्र मोधी इसके बारे में सम्झा नहीं पा रहे हैं, उनको भी नहीं समझ कि हुआ क्या कैसे हुआ, पहले मजाक उड़ाते थे, अब प्रधान मंत्री का जो काम है, उकर नहीं पा रहे हैं. NPR and NRC, what do you have to say to that? देखिए, चाहे NRC हो, चाहे NPR हो, ये हिंदुस्तान के गरीब लोगों पर एक टैक्स है, आप नोट बंदी को समझ जीए, नोट बंदी हिंदुस्तान के गरीब लोगों पर एक टैक्स था, बैंक में जाईए, पैसा दीजिए, अपने अकाउंट से पैसा नहीं निकालिए, और पूरा का पूरा पैसा वहीं 15-20 लोगों को, ये भी बिलकुल वही चीज है, जाईए, अपसर के पास जाईए, गरीब आदमी जाएगा, अपने कागस दिखाईए, रिश्वत दीजिए आपका नाम थोड़ा गल है तो दूरिश्वत दीजिए, करोनो करोनो रुपे हिंदुस्तान की गरीब जनता के जेव में से निकाल कर उनी 15 लोगों के जेव में जाएगे, ये है, सब चाहिए, अब गरीब व्यक्ति पूछ रहा है, कि भाई, हमें रोजगार कैसे मिलेगा, झाल